इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Oxydex Tablet का इस्तेमाल अस्थमा और क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसऑर्डर यानी कि फेफड़ों का एक डिसऑर्डर जिसमें फेफड़ों में एयर का फ्लो ब्लॉक हो जाता है, के लक्षणों जैसे खांसी, घरघराहट और सांस की तकलीफ के इलाज और रोकथाम के लिए किया जाता है। यह वायु मार्ग की मांसपेशियों को आराम देने में मदद करता है, जिससे सांस लेने में आसानी होती है। Oxydex Tablet को डॉक्टर द्वारा सलाह दी गई खुराक और अवधि के अनुसार भोजन के साथ या बिना भोजन के लिया जाता है। Dose आपकी कंडीशन और दवा के प्रति आपके रिस्पॉन्स पर निर्भर करेगी। डॉक्टर द्वारा निर्धारित अवधि तक इस दवा का सेवन जारी रखें। अगर आप इलाज को जल्दी रोकते हैं तो आपके लक्षण वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिति और भी खराब हो सकती है। अपनी हेल्थ केयर टीम को अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं, क्योंकि वो दवाएं इस दवा को प्रभावित या इससे प्रभावित हो सकती हैं। इसके सबसे आम साइड इफ़ेक्ट उल्टी, सीने में जलन, पेट में खराबी, रैश, खुजली, सांस लेने में दिक्कत और नाक में सूजन है। इनमें से अधिकांश अस्थायी होते हैं और आमतौर पर समय के साथ सही हो जाते हैं। अगर आप इनमें से किसी भी साइड इफ़ेक्ट को लेकर चिंतित हैं तो अपने डॉक्टर से बात करें। इस दवा को लेते समय शराब पीने से बचें क्योंकि इससे अत्यधिक सुस्ती हो सकती है। सेल्फ मेडिकेशन का समर्थन न करें या किसी दूसरे व्यक्ति को अपनी दवा का सुझाव न दें। अगर आप लिवर या किडनी की बीमारी से पीड़ित हैं तो इस दवा का सेवन शुरू करने से पहले डॉक्टर को सूचित करना महत्वपूर्ण है। अगर आप गर्भवती हैं, गर्भधारण की योजना बना रही हैं या स्तनपान करवा रही हैं तो भी आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।